Hey guys, Assalamu Alaikum, wellcome to my channel. So guys, आज की वीडियो के ज़रिए मैं बात करने जा रही हूँ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो है pimples. तो गाइस, सबसे पहले मैं बात करूँगी कि pimples क्यों आते हैं एंड इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं उसके बारे में। प्लस गाइस, मैं बात करूँगी कि आप कौन सा होम रेमेडीज़, कौन सा medicine, कौन सा फेस वॉश यूज़ करके आपकी pimples को रिड्यूस कर सकते हो, pimples मार्क को रिमूव कर सकते हो, इन सब कुछ के बारे में। सो गाइस, प्लीज़ आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा एंड साथ ही गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो गाइस चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि फेस पर pimples क्यों आते हैं उसके बारे में। तो गाइस, आजकल पोल्यूशन की वजह से फेस पर गंदगी आ जाता है एंड उन सब गंदगी की वजह से जो फेस का जो पोर्स है वो ब्लॉक हो जाता है एंड ब्लॉक होने की वजह से फेस पर pimples आ जाता है। साथ ही गाइस, अगर आपकी फेस ऑयली है तो आपको थोड़ा बहुत pimples का दिक्कत तो हो ही जाएगा। तो चलिए गाइस, आप हम बात कर लेते हैं कि ये जो pimples है इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं उसके बारे में। सो गाइस, अगर आप चाहते हो कि आपके फेस पर कभी pimples ना आए तो सबसे पहले आपको अपने फेस को अच्छी तरह से क्लीन करना पड़ेगा, वॉश करना पड़ेगा, प्लस केयर करना पड़ेगा। तो गाइस, अगर आप चाहते हो कि आपकी फेस पर कभी pimples ना आए तो आपको चाहिए एक अच्छा सा फेस वॉश। सो गाइस, अच्छा सा मतलब ये नहीं कि कोई भी अच्छा ब्रांड का होना पड़ेगा या इसका प्राइस बहुत ज़्यादा होना पड़ेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं गाइस। मेरा मतलब ये है गाइस कि आप जो भी फेस वॉश यूज़ करते हो, आप एक बात का ज़रूर नोटिस कीजिएगा कि उसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट है एंड वो जो इंग्रेडिएंट है वो आपके फेस के लिए बेनिफिशियल है कि नहीं। तो गाइस, आज मैं बात करूंगी एक बहुत ही अच्छा सा फेस वॉश के बारे में जो है AHAGLOW FACE WASH। तो गाइस, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट है एंड ये जो इंग्रेडिएंट है ये फेस के लिए बेनिफिशियल है कि नहीं, इन सब कुछ के बारे में। तो गाइस, इसमें है vitamin E, glycolic acid, aloe vera gel, potassium plus amino acid and guys और भी बहुत सारे हैं, आप लोग वीडियो को पॉज करके देख, देख सकते हो। एंड गाइस, ये जो इंग्रेडिएंट है ये सारे इंग्रेडिएंट फेस के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। एंड गाइस, इसमें जो ग्लाइकोलिक एसिड है ये फेस को, फेस में जो pimples है उसको भी बिल्कुल रिड्यूस कर देता है, साथ ही ये pimples मार्क को भी रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार होता है। एंड गाइस, ये जो फेस वॉश है ये जेल फॉर्म में आता है एंड ये जो फेस वॉश है इसके अंदर देखिए गोल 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 सा कुछ है, वो है ग्लाइकोलिक एसिड। एंड गाइस, चलिए आप हम बात कर लेते हैं कि ये जो फेस वॉश है इसको कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में। गाइस, ये जो फेस वॉश है आप इसको दिन में दो बार सुबह शाम इसको यूज़ कर सकते हो।
गाइस आप इसको इजीली आपकी फिंगर की हेल्प से अपने पूरे चेहरे पर अप्लाई कर लीजिएगा। एंड अप्लाई करने के दो बाद दो से तीन मिनट तक अपने फेस को स्क्रबिंग कर सर्कुलर मोशन में स्क्रबिंग करते रहिएगा। And guys after two to three minutes आप अपने चेहरे को प्लेन वाटर से अच्छी तरह से वॉश कर लीजिएगा। एंड गाइस ये जो फेस वॉश है ये आपकी स्किन की सारी प्रॉब्लम का ख़त्म कर देगा। Pimples, acne, pimples mark, wrinkles, dark spot, मतलब ऑलमोस्ट सारे प्रॉब्लम को ये जड़ से ख़त्म कर देगा। एंड गाइस इस फेस वॉश को अगर आप लगातार 15 या 7 डेज तक यूज़ करते हो तो आप इसका रिजल्ट खुद ही देख पाओगे। तो चलिए गाइस आप हम बात कर लेते हैं कि ये जो pimples है इसको हम कैसे ट्रीट करेंगे, कैसे ठीक करेंगे उसके बारे में। सो गाइस आप मैं एक प्रोडक्ट मतलब medicine के बारे में बात करूंगी जो मुझे डर्मेटोलॉजिस्ट ने रिकमेंड की थी, वो है ग्लोसिन जेल, जिसको लोग क्लिंडोमाइसिन प्लस निकोटोनोमाइड जेल भी कहते हैं। सो गाइस इसमें जो जो इंग्रेडिएंट है वो बेसिकली क्लिंडोमाइसिन एंड निकोटोनोमाइड ही है। जो क्लिंडोमाइसिन होता है वो एंटीबैक्टीरियल होता है। तो गाइस जिस बैक्टीरिया की वजह से फेस पर pimples एक्ने आ जाता है वो इसको ख़त्म करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। प्लस गाइस इसमें जो निकोटोनोमाइड जेल है उसको लोग विटामिन बी थ्री भी कहता है। वो क्या करता है कि pimples की वजह से जो दाग धब्बे आ जाता है उसको ये रिमूव कर देता है, साथ ही pimples को भी ये रिड्यूस कर देता है। एंड प्लस ये आपकी स्किन से डलनेस, रिंकल्स, डार्क स्पॉट को भी रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा मददगार होता है। सो गाइस चलिए आप हम बात कर लेते हैं कि इसका प्राइस कितना है एंड इसको कैसे अप्लाई करना है इन सब को इसके बारे में। सो गाइस ये जो जेल है ये 30 ग्राम का है एंड इसका जो प्राइस है वो है वन फोर्टी रुपीज़। तो चलिए गाइस आप हम बात कर लेते हैं कि इस जेल को कैसे अप्लाई करना है उसके बारे में। सो गाइस आप इसको रात को सोने से पहले आपकी जहाँ जहाँ pimples है आप फिंगर की हेल्प से ठीक वहाँ वहाँ ही इसका इस्तेमाल कीजिएगा, अदरवाइज़ आप इसका इस्तेमाल ना कीजिएगा। एंड गाइस एक बात का ख्याल रखना कि ये जो क्रीम है ये बच्चों के लिए बिल्कुल नहीं है। एंड इस क्रीम को इस्तेमाल करने के टाइम आपकी जो आँख है वो ध्यान रखिएगा कि ये आँख के आसपास इसका अप्लाई ना करें। एंड प्लस गाइस अगले दिन सुबह आप अपने फेस का नॉर्मल वाटर से वॉश कर सकते हो। एंड गाइस आप इसको लगातार सेवन डेज तक यूज़ कीजिए। यूज़ करने के बाद इंशाअल्लाह आपको अच्छा रिजल्ट दिखने को मिल जाएगा।
तो चलिए गाइस, आप हम कुछ ऐसे होम रेमेडीज़ देख लेते हैं कि जिसको हम यूज़ करके pimples एक्ने को रिड्यूस कर सकते हैं। सो गाइस, ये जो home remedies है इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक क्लीन बोल एंड इसमें हम ऐड करेंगे one to two teaspoon of turmeric powder plus one to two teaspoon of lemon juice. तो गाइस, इसमें जो टर्मरिक पाउडर है वे एंटीबैक्टीरियल होता है। तो गाइस, जिस बैक्टीरिया की वजह से pimples आ जाता है वो उस, उस बैक्टीरिया को ये ख़त्म करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। प्लस ये pimples को भी रिड्यूस करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। प्लस गाइस, इसमें जो लेमन जूस है, लेमन जूस में विटामिन सी होता है, वो एंटीऑक्सीडेंट है। प्लस इसमें लैक्टिक एसिड होता है जो pimples को रिड्यूस करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। साथ ही गाइस, अगर आप इस पेस्ट को अपने फेस पर लगा लेती हो तो pimples तो रिड्यूस होगी ही, साथ ही pimples का जो दाग धब्बे है उसको भी ये रिमूव कर देगा। साथ ही आपकी स्किन को पहले से ज़्यादा फेयर ग्लोइंग बनाने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। तो चलिए गाइस, आप हम बात कर लेते हैं कि ये जो फेस पैक है इसको कैसे लगाना है उसके बारे में। सो गाइस, आप इसको कॉटन की हेल्प से नहीं तो आपके फिंगर की हेल्प से अपने पूरे चेहरे पर लगा लीजिएगा। एंड लगाने के 20 मिनट्स बाद आप अपने चेहरे को प्लेन वाटर से अच्छी तरह से वॉश कर लीजिएगा। एंड गाइस, अगर आपके फेस पर बहुत ज़्यादा pimples है तो आप इस फेस वॉश को रेगुलर यूज़ करते रहिएगा। एंड गाइस, ये जो home remedies है, ये इसमें जो जो इंग्रेडिएंट है वो सारे इंग्रेडिएंट नेचुरल है। सो गाइस, इसमें pimples को ठीक होने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन गाइस अगर आप इसको लगातार लगाते हो तो इंशाअल्लाह आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। सो चलिए गाइस, आप हम बात कर लेते हैं कि हम pimples मार्क को कैसे रिमूव कर सकते हैं उसके बारे में। सो गाइस, पिंपल मार्क को रिमूव करना बेहद ही आसान है, लेकिन गाइस इसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो गाइस, पिंपल मार्क को रिमूव करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए पोटैटो जूस। पोटैटो जूस में बहुत सारे vitamins, minerals, nutrients and antioxidant होता है जो डार्क स्पॉट को रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। साथ ही गाइस, pimples को रिड्यूस करने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। सो गाइस, इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए पोटैटो जूस एंड उस पोटैटो जूस में आप हम ऐड करेंगे two to three teaspoon of besan. Guys, ये जो बेसन होता है, बेसन फेस के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। ये फेस से डार्क स्पॉट को रिमूव करता है, साथ ही टेनिंग को रिमूव करता है। प्लस गाइस, ये फेशियल हेयर को भी रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। सो गाइस, ये जो इंग्रेडिएंट है ये फेस के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। सो गाइस, आप हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे ताकि हम इसे इजीली अप्लाई कर पाए।
सो गाइस देखिए पेस्ट बिल्कुल रेडी हो गई है। आप आप इसको अप्लाई कर सकते हो। सो गाइस आप इसको इजीली आपकी फिंगर की हेल्प से पूरे चेहरे पर अप्लाई कर लीजिएगा। एंड अप्लाई करने के 20 मिनट्स बाद आप अपने चेहरे को प्लेन वाटर से अच्छी तरह से वॉश कर लीजिएगा। एंड गाइस आप इस रेमेडी को हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हो। एंड गाइस अगर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हो तो आप इसको रेगुलर भी यूज़ कर सकते हो। प्लस गाइस अगर आप इस पेस्ट को रेगुलर 15 डेज़ तक यूज़ करते हो, लगाते हो तो आप खुद ही इसका रिजल्ट देख पाओगे। एंड साथ ही गाइस आज की वीडियो बस इतना ही था। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।